सवाल नंबर एक, गांधर्व काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ तामसिक प्रकृति, ऑप्शन बी राजसिक प्रकृति, ऑप्शन सी सात्विक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति।
सवाल नंबर दो, याम्य काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ सात्विक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति।
सवाल नंबर तीन, ऋषि या आर्ष काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ तामसिक प्रकृति, ऑप्शन बी सात्विक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति। सवाल नंबर फोर, दयालु, क्षमा, सत्य, धर्म, आस्तिक्य, बुद्धि, ज्ञान, मेधा, स्मृति युक्त व्यक्ति किस प्रकृति के होते हैं? आपके ऑप्शन हैं। ऑप्शन अ सात्विक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति। सवाल नंबर फाइव, आत्मबोध, अनासक्ति से युक्त, आत्मसंयम, सहिष्णुता, अद्वेष, दानवृत्ति, शौच, सदाचार गुणयुक्त व्यक्ति होते हैं। आपके ऑप्शन हैं। ऑप्शन अ राजसिक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी सात्विक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति।
सवाल नंबर छह, आसुर काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ राजसिक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी सात्विक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है राजसिक प्रकृति।
सवाल नंबर सात, राक्षस काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ तामसिक प्रकृति, ऑप्शन बी राजसिक प्रकृति, ऑप्शन सी सात्विक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है राजसिक प्रकृति।
सवाल नंबर आठ, सर्प कार्य किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ सात्विक प्रकृति, ऑप्शन बी राजसिक प्रकृति, ऑप्शन सी तामसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है राजसिक प्रकृति। सवाल नंबर नाइन, उद्विग्नता, नास्तिकता, अधर्म में अप्रवृत्ति, बुद्धि का निरोध, अज्ञान, कार्य में मंदता ये किस प्रकृति का लक्षण है? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन अ तामसिक प्रकृति, ऑप्शन बी सात्विक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है तामसिक प्रकृति।
सवाल नंबर दस, आत्मा के संयोग से मन को कहा जाता है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए पोषक, ऑप्शन बी प्रेरक, ऑप्शन सी उत्तेजक, ऑप्शन डी अवसादक।
सही जवाब है प्रेरक। सवाल नंबर ग्यारह, मन के गुण है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए एकत्व, ऑप्शन बी अनुत्व, ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है उपर्युक्त दोनों।
सवाल नंबर बारह, मन के लक्षण है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए इंद्रियाभिग्रह, ऑप्शन बी ऊह्य विचार, ऑप्शन सी स्वनिग्रह, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी।
सही जवाब है उपर्युक्त सभी।
सवाल नंबर तेरह, आचार्य चरक के अनुसार मन के अर्थ हैं। आपके ऑप्शन है।
Option A two, option B three, option C five, option D six.
सही जवाब है छह।
सवाल नंबर फोर्टीन, इंद्रियाभिग्रह किसका कर्म है? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए शरीर, ऑप्शन बी मन, ऑप्शन सी बुद्धि, ऑप्शन डी आत्मा।
सही जवाब है मन। सवाल नंबर पंद्रह, मन के द्वारा ग्रहण किए जाने वाले अर्थ को कहते हैं। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए मन का विषय, ऑप्शन बी मन का गुण, ऑप्शन सी मन का साधन, ऑप्शन डी मन के कर्म। सही जवाब है मन का विषय।
सवाल नंबर सोलह, मन का प्रमुख विषय है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए ध्यान करना, ऑप्शन बी तर्क करना, ऑप्शन सी चिंतन करना, ऑप्शन डी गुण अवगुण का विचार करना।
सही जवाब है चिंतन करना।
सवाल नंबर सेवनटीन, चिंत्यम विचार्यमुह्यम च ध्येयम संकल्प्यमेव च यत्किंचिन्मनसो ज्ञेयम तत्सर्व व्यर्थ संज्ञकम। ये किस आचार्य का कथन है? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए चरक का, ऑप्शन बी सुश्रुत का, ऑप्शन सी वाग्भट का, ऑप्शन डी काश्यप का। सही जवाब है चरक का। सवाल नंबर एटीन, मन को उभयात्मक इंद्रिय किस आचार्य ने माना है? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए चरक ने, ऑप्शन बी सुश्रुत ने, ऑप्शन सी वाग्भट ने, ऑप्शन डी काश्यप ने।
सही जवाब है सुश्रुत ने।
सवाल नंबर 19, अहित विषयों से रोकना ये किसका कार्य है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए आत्मा, ऑप्शन बी मन, ऑप्शन सी शरीर, ऑप्शन डी इंद्रिय।
सही जवाब है मन। सवाल नंबर 20, किसी कार्य की संभावनाओं के प्रति तर्क वितर्क करना किसका कार्य है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए मन, ऑप्शन बी शरीर, ऑप्शन सी इंद्रिय, ऑप्शन डी आत्मा।
सही जवाब है मन। सवाल नंबर 21, चरक ने चेतना का स्थान माना है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए मस्तिष्क, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी तालु, ऑप्शन डी फुफ्फुस।
सही जवाब है हृदय। सवाल नंबर 22, सुश्रुत ने चेतना का स्थान माना है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए मस्तिष्क, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी तालु, ऑप्शन डी फुफ्फुस।
सही जवाब है हृदय। सवाल नंबर दो तीन, वाग्भट ने चेतना का स्थान माना है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए मस्तिष्क, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी तालु, ऑप्शन डी फुफ्फुस।
सही जवाब है हृदय।
सवाल नंबर 24 आचार्य भेल ने चेतना का स्थान माना है। आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए मस्तिष्क, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी तालु, ऑप्शन डी फुफ्फुस। सही जवाब है तालु।
सवाल नंबर 25, कुछ आचार्यों के अनुसार मन का स्थान है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए शिर, ऑप्शन बी सर्वशरीर, ऑप्शन सी फुफ्फुस, ऑप्शन डी शिर व सर्वशरीर दोनों।
सही जवाब है शिर व सर्वशरीर दोनों।
सवाल नंबर 26 शरीर के सभी अंगों में श्रेष्ठ अंग है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए शिर, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी फुफ्फुस, ऑप्शन डी तालु। सही जवाब है शिर।
सवाल नंबर 27 मन की प्रकृति होती है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए एकात्मक, ऑप्शन बी द्विगुणात्मक, ऑप्शन सी त्रिगुणात्मक,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है त्रिगुणात्मक।
सवाल नंबर 28 मानसिक प्रकृति है। आपके ऑप्शन है।
Option A one, option B two, option C three, option D seven.
सही जवाब है तीन। सवाल नंबर 29 सात्विक प्रकृति के प्रकार हैं। आपके ऑप्शन है।
Option A three, option B five, option C six, option D seven.
सही जवाब है सात। सवाल नंबर 30 राजसिक प्रकृति के प्रकार हैं। आपके ऑप्शन है।
Option A three, option B five, option C six, option D seven.
सही जवाब है छह। सवाल नंबर 31 तामसिक प्रकृति के प्रकार है। आपके ऑप्शन है।
Option A three, option B five, option C six, option D seven.
सही जवाब है तीन। सवाल नंबर तीन दो ब्रह्मकाय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
Option A सात्विक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति।
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति। सवाल नंबर 33 महेंद्र काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन अ सात्विक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति।
सवाल नंबर तीन चार वारुण काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ सात्विक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति।
सवाल नंबर तीन पाँच कौबेर काय किसका प्रकार है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ सात्विक प्रकृति, ऑप्शन बी तामसिक प्रकृति, ऑप्शन सी राजसिक प्रकृति,
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है सात्विक प्रकृति।
सवाल नंबर 36 किसकी उपस्थिति में इंद्रियां अपने विषयों को ग्रहण करने में समर्थ होती है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए शरीर, ऑप्शन बी मन, ऑप्शन सी बुद्धि, ऑप्शन डी ज्ञान।
सही जवाब है मन। सवाल नंबर सैंतीस सुख दुख आदि के साक्षात्कार की साधनभूत इंद्रिय को कहते हैं। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए मन, ऑप्शन बी कर्मेंद्रिय, ऑप्शन सी ज्ञानेंद्रिय, ऑप्शन डी आत्मा।
सही जवाब है मन।
सवाल नंबर 38 फीट सुखादि उपलब्धि साधन इंद्रियम। रिक्त स्थान की पूर्ति करिए। आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए कर्मेंद्रिय, ऑप्शन बी ज्ञानेंद्रिय, ऑप्शन सी शरीर, ऑप्शन डी मनः।
सही जवाब है मन। सवाल नंबर उनतालीस, ज्ञान का होना या न होना ये किसका लक्षण है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए आत्मा, ऑप्शन बी मन, ऑप्शन सी इंद्रिय, ऑप्शन डी शरीर।
सही जवाब है मन। सवाल नंबर चालीस, मन के कितने गुण हैं? आपके ऑप्शन है।
Option A two, option B three, option C five, option D seven.
सही जवाब है तीन।
सवाल नंबर 41 इंचस सति ह्यात्मेन्द्रियार्थाना सन्निकर्षे न विद्यते वैवृत्यान्मनसो ज्ञान सान्निध्यात्त च वर्तते। उपर्युक्त किसका लक्षण है? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए मन, ऑप्शन बी आत्मा, ऑप्शन सी इंद्रिय, ऑप्शन डी बुद्धि।
सही जवाब है मन। सवाल नंबर बयालीस, सभी इंद्रियों में व्यापक इंद्रिय मानी जाती है। आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए चक्षुरेंद्रिय, ऑप्शन बी कर्णेंद्रिय, ऑप्शन सी रसनेन्द्रिय, ऑप्शन डी स्पर्शनेन्द्रिय। सही जवाब है स्पर्शनेन्द्रिय।
सवाल नंबर तैंतालीस, ayurveda के अनुसार जीव किसे कहते हैं? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन अ शरीर व आत्मा का संयोग, ऑप्शन बी शरीर, इंद्रिय व आत्मा का संयोग, ऑप्शन सी शरीर, इंद्रिय व मन का संयोग, ऑप्शन डी शरीर, इंद्रिय, सत्व व आत्मा का संयोग। सही जवाब है शरीर, इंद्रिय, सत्व व आत्मा का संयोग। सवाल नंबर 44 ayurveda के अनुसार चिकित्सीय पुरुष किसे कहते हैं? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए एक धात्वात्मक, ऑप्शन बी षड्धात्वात्मक, ऑप्शन सी चतुर्विंशतिक।
ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही जवाब है चतुर्विंशतिक।
सवाल नंबर 45, सात्विक गुण के आधार पर काय कितने प्रकार के होते हैं? आपके ऑप्शन है।
Option A two, option B three, option C six, option D seven.
सही जवाब है सात। सवाल नंबर 46, मानस प्रकृतियां कितनी हैं? आपके ऑप्शन है।
Option A one, option B three, option C six, option D seven.
सही जवाब है छह।
सवाल नंबर 47, Ayurveda के अनुसार स्वस्थ व्यक्ति किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है। ऑप्शन अ जो शरीर से स्वस्थ हो, ऑप्शन बी जो मन व शरीर से स्वस्थ हो, ऑप्शन सी जो शरीर, मन, आत्मा, इंद्रिय से स्वस्थ हो, ऑप्शन डी उपर्युक्त में से सभी। सही जवाब है जो शरीर, मन, आत्मा, इंद्रिय से स्वस्थ हो।
सवाल नंबर 48, बल के आधार पर मन के कितने प्रकार बताए गए हैं? आपके ऑप्शन है।
Option A one, option B two, option C three, option D four.
सही जवाब है तीन। सवाल नंबर 49, मानस चिकित्सा के लिए चरक ने कौन सी चिकित्सा बताई है? आपके ऑप्शन है।
ऑप्शन ए दैवव्यपाश्रय, ऑप्शन बी युक्तिव्यपाश्रय, ऑप्शन सी सत्वावजय, ऑप्शन डी औषध। सही जवाब है सत्वावजय। सवाल नंबर 50, लक्षण मनसो ज्ञानस्याभावो भाव एव च। उपर्युक्त तथ्य किस आचार्य ने कहा है? आपके ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए चरक ने, ऑप्शन बी सुश्रुत ने, ऑप्शन सी वाग्भट ने, ऑप्शन डी काश्यप ने।
सही जवाब है चरक ने।